हेलो दोस्तों, हमारे चैनल RK story 2K24 में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की कहानी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। मेरे स्कूल की छुट्टी होने के बाद घर आ रहा था कि चौराहे पर पहुंचते ही ब्रेक लगाकर अपनी गाड़ी रोक लिया और सड़क किनारे ठेले पर मूंगफली बेच रहे व्यक्ति से मैंने 300 ग्राम मूंगफली लिया। तभी मेरी नज़र एक लड़की पर गई। मेरे सामने एक सत्रह वर्ष की गोरी चिकनी लड़की खड़ी थी, जिसके साथ उसके माता पिता भी थे। कुछ लोग लड़की को देखकर मुंह घुमा लेते तो देखते ही रह जाते। उनमें से मैं भी एक मैं भी था जो उसे देखते देखते उसके पास पहुंच गया, किंतु कुछ कहने की हिम्मत नहीं हुई। वह जालीदार कुर्ती और जीन्स पहने हुई थी। कुर्ती के नीचे की पूरी बदन झलक रही थी। उसके गोल मटोल स्तन की झलक साफ साफ दिखाई दे रहा था। वे कहीं प्रदेश से आए हुए लग रहे थे और कहीं पास में ही जाने के लिए ऑटो का इंतजार कर रहे थे। मैं अपनी गाड़ी स्टॉप किया और अपने घर चला गया। ठीक पाँच महीने बाद एक व्यक्ति ने मुझे ट्यूशन पढ़ाने के लिए पूछा तो मैंने हाँ कह दिया। तो उस व्यक्ति ने उस आदमी को लिवा आया जिसके दो बच्चों को पढ़ाना था जो कक्षा सात व आठ के थे। अपने समय के मुताबिक ट्यूशन पढ़ाने पहुंच गया। बच्चे की बड़ी बहन जो कक्षा दस की छात्रा थी और मेरे लिए चाय व नमकीन लाए। मुझे लग रहा था कि मैं इसे कहीं देखा हूँ पर समझ नहीं आया। और अगले जब गया तो फिर वही लड़की चाय नमकीन ले आई। वह मैक्सी पहन रखी थी। वह मेरी टेबल पर चाय की प्याली रखने के लिए जब झुकी तो उसकी दोनों छाती, नितंब व पेट व कमर तक दिख गया। मैं सब देखकर पलक नीचे कर लिया और सोचने लगा कि यह आखिर ऐसा क्यों कर रही है, कहीं यह मुझे आकर्षित करने की कोशिश तो नहीं कर रही है। अब अगले दिन जालीदार कुर्ती और जीन्स पहन कर आई तो मैंने उसे तुरंत पहचान लिया कि यह तो वही लड़की है जिसे मैं चार महीने पहले चौराहे पर देखा था। मैंने उससे पूछा कि आपका क्या नाम है? वह बोली अंजलि। मैंने कहा किस क्लास में हो? वह बोली दसवीं क्लास में। मैंने कहा कि मैं आपको पाँच महीने पहले चौराहे पर इसी कपड़े में देखा था। वह बोली कि हाँ, बॉम्बे से आ रही थी। मैंने कहा कि अपने मम्मी पापा को बुला लाओ। वह बुला लाए। उसके माता पिता, जी सर बताए बच्चे ने कोई गलती की है क्या? मैंने, जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मेरे साथ थोड़ा समय बैठ लीजिए, एक टीचर होने के नाते मैं कुछ कहना चाहता हूँ, यदि आपको बुरा ना लगे तो कहूँ। पेरेंट्स, जी ठीक है, आप कहिए। मैंने, जी बच्चे जो स्कूल जाते हैं तो वह केवल पढ़कर कागज़ की मार्कशीट लेने के लिए नहीं जाते, बल्कि स्कूल में उठना बैठना बोलना इन सब का तौर तरीका सीखता है और घर से संस्कार सीखता है। बच्चे के पिता बोले, सर जी आप ये सब क्यों कह रहे हैं, क्या हमारे बच्चों से कोई गलती हुई है? मैंने कहा, जी नहीं, कोई गलती नहीं, बस आपकी बड़ी बच्ची के कपड़े पहनने का ढंग अच्छा नहीं लगा। इस तरह के कपड़े पहनना मेरे हिसाब से अभद्र लगता है। इस पर बच्चे की माँ बोल पड़ी, मास्टर जी तो क्या आप सभी लोग आपके हिसाब से कपड़े पहनेंगे? ज़माना बदल गया है, आजकल के सभी बच्चे इसी प्रकार के कपड़े पहनते हैं। मॉडर्न बच्चे हैं, वे भी अपने हिसाब से कपड़े पहनेंगे, अपनी शौक पूरा करेंगे।
मैंने कहा, हाँ बहन जी जरूर शौक पूरा कीजिए, मगर एक बात, क्या आपने सोचा है कि ऐसे कपड़ों में जब ऐसी लड़कियां चौराहे पर खड़ी होती है तो लोग इन लड़कियों को किस निगाह से देखते हैं? जहां तक मेरा मानना है कि कोई भी इन्हें सम्मान से नहीं देखता। हाँ, मनचले लोग कुछ व्यंग बोलकर जा सकते हैं। खैर छोड़िए, मुझे बस एक बात बताइए कि आपके पास जो गहने हैं उसे कहाँ रखती हैं? बच्चे की माँ बोली, घर के अंदर अलमारी में। मैंने कहा, क्यों? वह बोली, कीमती सामान है तो सुरक्षित रखना पड़ेगा, नहीं तो कहीं कोई चुरा ले तो। हाँ, यही बात तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बेटियां घर की गहना होती है, उन्हें भी छुपा कर रखना चाहिए, अच्छे संस्कार देना चाहिए। हर जगह लड़कों की बराबरी लड़कियां नहीं कर सकती, क्योंकि लड़कियों के पास स्ट्रॉ बॉडी होती है। लड़के तो नेकर कक्षा अंडरवियर पहन कर रह सकते हैं, किंतु लड़कियां ऐसा कभी नहीं कर सकती। लड़कियां के मान सम्मान में एक पिता और भाई का मान होता है। यदि एक बार किसी लड़की का मान गिर जाए, बदनाम हो जाए, तो एक पिता और भाई का सर समाज में हमेशा के लिए झुक जाता है। लड़की के पिता हाथ जोड़कर बोले, सर जी मैं आपकी बात ध्यान से सुन रहा था। आप जो समझाए हैं शायद यह मैं अपने परिवार को नहीं समझा पाता, इसलिए आपको धन्यवाद। मैंने कहा, धन्यवाद की कोई बात नहीं। फिर लड़की से पूछा, क्यों बिटिया, अगर आपको मेरी बात अच्छी न लगी हो तो माफ़ करना। लड़की, अब और शर्मिंदा न करें सर जी। लड़की की माँ बोली, सर गलती तो मैं कर रही थी जो कभी ध्यान नहीं देती थी, कभी रोक टोक नहीं की। मैंने कहा, मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप लोग समझ गए और मेरी बातों से सहमत हुए, नहीं तो आजकल के लोग उल्टा ये सुना देते हैं कि आप कौन होते हैं बतलाने और समझाने वाले। दोस्तों, यदि आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो कहानी को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें बताएं कि आपको कैसी लगी। और चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।